घर में अगर पूजा हो या किसी भी प्रकार का त्यौहार क्यों ना हो, या आपको कुछ मीठा ही खाने का मन करे तो बनाइए कच्चे नारियल का बर्फ़ी। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और बहुत जल्द बन के भी तैयार हो जाता है। नमस्कार, मैं रविंद्र आपका स्वागत करता हूँ RK mithila kitchen में। तो चले आज हम बनाएंगे कच्चे नारियल का बर्फ़ी। ये हमने दो पानी वाला नारियल लिया है और इसे हम इसमें से नारियल निकाल लेंगे। और नारियल के जो ऊपर वाले ये काला वाला जो हिस्सा होता है इसे हम पीलर के सहायता से पील कर लेंगे। इस तरह से हम पील कर लेंगे। देखिए बिल्कुल साफ हो गया। इसी तरह से हम सारे पील कर लेंगे। तो मैंने पील कर लिया है और इसे मैंने वॉश भी कर लिया है। तो अब चलते हैं छोटे-छोटे टुकड़े कर लेते हैं इसे हम, क्योंकि मिक्सी के जार में पीसेंगे तो थोड़ा बड़ा रहेगा तो अच्छा से पीस नहीं पाएगा। देखिए इसी तरह से छोटे-छोटे टुकड़े कर लेते हैं। ये सारे टुकड़े हमने कर लिए हैं और इसे हम दरदरा ही पीसेंगे ताकि बर्फ़ी अच्छे से बन सके। थोड़ा-थोड़ा करके पीसेंगे। देखिए हमने पीस लिया है और कितना अच्छा दानेदार बना है ना। तो इसी तरह से बिल्कुल पीस लेना है। और तो चलते हैं अब हम कढ़ाई चढ़ाते हैं और इसे हम थोड़ा भून लेंगे। इसमें हम एक टेबल स्पून घी डाल देते हैं, देसी घी डाल देते हैं। और इसी के साथ साथ हमने जो नारियल पीसा है वो भी हम इसमें डाल लेंगे। और ये हमने कप से नाप के डाल रहे हैं। वैसे देखते हैं कितने कप होता है। एक कप हमने डाल लिया और ये हम दूसरा कप डाल रहे हैं। तो हमारा टोटल तीन कप हुआ है। ये तीसरा, दो नारियल से हम तीन कप हमारा जो ये पीस के निकला है वो तीन कप हुआ है। तो इसी के अनुसार हम चीनी डालेंगे इसमें। इसे हमें ड्राई होने तक भूनना है। अच्छा, जब तक खुशबू ना आने लग जाए तब तक हम भूनेंगे। सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पे भूनने से आराम से हो जाता है ड्राई। देखिए कितना अच्छा सूखने लग गया, सूख गया। इसे अब हम निकाल लेते हैं। सूख गया ना, देखिए बिल्कुल, देखिए एकदम से सूख गया है। और अब हम चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए हम दो कप चीनी डालेंगे। तीन कप हमारा नारियल था तो दो कप हम चीनी डालेंगे और एक कप पानी डालेंगे। और आप ये भी सोच रहे होंगे कि चाशनी हम कैसे पता लगाएंगे कि हमारा चाशनी हुआ कि नहीं हुआ, तो आपको हम ये भी बताएंगे कि चाशनी हम कैसे चेक करेंगे।
तो चलिए हम आपको बताते हैं चाशनी हम कैसे चेक करते हैं। एक कटोरी लेंगे और उसमें एक से दो ड्रॉप हम चाशनी डालेंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद हम हाथ से चेक करेंगे। हाथ में अगर चिपक जाए तो समझिए चाशनी हो गया है, या नहीं तो चाशनी में मोटे-मोटे बबल्स आने लग जाए तो समझिए चाशनी बिल्कुल हो गया है। तो देखिए हमारे चाशनी में से बबल्स आने लग गया है। चाशनी थोड़ा-थोड़ा मोटा देखिए ऊपर से थोड़ा देखिए बबल्स आने लग गया है। हमारा चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। तो चलते हम इसमें डाल लेंगे नारियल और अब हम रख लेंगे फ्लेम को लो टू मीडियम पर, ताकि हमने जो नारियल डाला है अगर हम हाई फ्लेम पर रखेंगे तो नारियल का कलर चेंज हो जाएगा, बर्फ़ी देखने में उतना अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए हम मीडियम टू लो पर ही रखेंगे और अच्छे से भूनेंगे, अच्छे से पकाएंगे। और अब हम इसमें डाल लेते हैं वन टीस्पून इलायची पाउडर। आप इसके जगह पे रोज़ वाटर भी डाल सकते हैं, केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं, जो फ्लेवर आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं। और देखिए बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है और कढ़ाई भी छोड़ने लग गया है। तो चलते हैं हम अब हम जमा लेते हैं इसे। ये हमने थाली में पहले से घी लगा के रख लिया है, इसमें हम जमाएंगे। तो निकाल लेते हैं हम इसमें और इसे हम जमा लेंगे, अच्छे से सेट कर लेंगे, क्योंकि ये जो टाइम है थोड़ा सा जल्दी करना रहता है यहाँ पे और आपको सेट करना रहता है हाथों से, या आपको जैसा सुविधा हो उस तरह से आपको सेट करना पड़ता है। और अब मैं एक बात और बता दूं, जो हमने नारियल पीस के रखा था, ग्रेट किया था, उसमें से मैंने थोड़ा सा रख लिया था गार्निश के लिए। ये देखिए, ये हमने थोड़ा सा नारियल रख लिया था, इसमें हम थोड़ा सा ग्रीन कलर डाल के अच्छे से मिलाएंगे। बहुत ही अच्छा लगता है देखने में, गार्निश हो जाता है इससे। देखिए वैसे आपको अगर कलर पसंद हो तब डालिए, वरना कोई बात नहीं, नहीं भी डालेंगे तो कोई बात नहीं, बस गार्निश के लिए है। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा सेट हो गया है। थोड़ा ठंडा रहे तब हम इसे काटेंगे, सॉफ्ट में ही काटेंगे। अगर हार्ड हो जाएगा तो अच्छा से कट नहीं पाएगा। तो इसे अब हम पहले अपना एक जो साइज होता है उस साइज का अनुमान लगा के हम निशान लगा रहे हैं। आपका जैसा सुविधा हो वैसा आप कर सकते हैं। तो चलते हैं हम काट लेते हैं, बिल्कुल इसी तरह से काट लेंगे। और आप सोच रहे होंगे कि गार्निश नहीं किया, वो मिला के बस साइड में रख दिया। दोस्तों मैं गार्निश भी करूंगा, लेकिन थोड़ा पहले एक बार इसको ऊपर लाइन चला देता हूं, कट का निशान लगा देता हूं, ताकि बाद में हम जब इसे काटेंगे तो थोड़ा आसानी होगा, सुविधा होगा।
तो दोस्तों इस तरह से हमने निशान लगा दिया है, कट का निशान लगा दिया है। और, और लीजिए अब हम इसके ऊपर गार्निश कर लेते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है देखने में, लग रहा है ना, बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और खाने में उतना ही अच्छा लगता है, उतना ही स्वादिष्ट। जितना देखने में अच्छा लग रहा है उतना ही स्वादिष्ट आपको खाने में भी लगता है। तो इस तरह से कर लेना। इसे हम पाँच से सात मिनट के लिए रखेंगे, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद हम फिर से एक बार कट का निशान लगाएंगे जहाँ पे हमने पहले कट किया था। तो चले अब हम फिर से कट कर लेते हैं। देखिए सूख गया है और बहुत ही मज़ेदार बना है, बहुत ही अच्छा से सेट हो गया है। देखिए अब मैं इसे निकाल लेता हूँ एक एक करके। बहुत ही अच्छा सेट हुआ है ना। तो दोस्तों बन गया ना, बहुत ही शानदार, बहुत ही कम समय में बन गया ना नारियल का बर्फ़ी, कच्चे नारियल का। तो आपको कैसा लगा ये हमारा बर्फ़ी कच्चे नारियल का, तो आप हमें ज़रूर कमेंट्स में बताइए कि आपको कैसा लगा। और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजिए। और अगर हमारे चैनल को RK mithila kitchen को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो हम मिलते हैं एक और नया वीडियो में एक और नया रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।